नमस्कार, स्वागत है आपका Big Fight Live में। आपके साथ मैं हूं Shweta Mishra. नए कृषि कानूनों पर किसानों और सरकार के बीच खींचतान जारी है। पंजाब के बुजुर्ग किसान घर से भले ही मीलों दूर हैं, लेकिन नए कृषि कानूनों के खिलाफ जारी लड़ाई में उनके इरादे बुलंद हैं। किसान अपनी मांगों पर अड़े हैं तो सरकार कानूनों को रद्द नहीं करने पर अड़ी हुई है। पांच दौर की वार्ता के बाद केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ भी किसान नेताओं की वार्ता हुई, लेकिन सफल नहीं रही। फिर केंद्र सरकार ने किसानों के सामने कानूनों में संशोधन का प्रस्ताव रखा, लेकिन किसानों ने सरकार के प्रस्ताव को खारिज कर दिया और फिर देश भर में आंदोलन की हुंकार भरी। किसानों का कहना है कि कानून रद्द होने तक आंदोलन तेज करेंगे। 14 दिसंबर को देश भर में धरना प्रदर्शन करेंगे और 12 दिसंबर तक जयपुर दिल्ली हाईवे भी जाम करेंगे। उधर किसानों के मुद्दे पर केंद्र सरकार की विपक्ष ने घेराबंदी भी शुरू कर दी है। केंद्र पर दबाव बनाने के लिए Rahul Gandhi और शरद पवार समेत पांच विपक्षी नेताओं ने राष्ट्रपति से मुलाकात की और कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग की। यानी अब कृषि कानूनों पर सरकार और किसानों में आर पार की लड़ाई शुरू हो गई है।
अगर सरकार भी हठ धर्मी तो है भाई, किसान की भी हठ है, सरकार की भी। अब देखेंगे किसकी हार जीत जो कुछ होगा।
तो किसानों ने एक बार फिर से देश भर में प्रदर्शन की हुंकार भरी है और सरकार इस मुद्दे को बातचीत से हल करना चाहती है। तो क्या मान लिया जाए कि अब किसान और सरकार में बातचीत नहीं होगी? क्या ये लड़ाई और चलेगी या फिर कोई बीच का रास्ता निकलेगा? बिग फाइट में बहस आज जिसे है मुद्दे पर, और बहस के लिए हमारे साथ मौजूद है खास मेहमान। चलिए उनसे रूबरू करा देते हैं आपको। हमारे साथ बीजेपी नेता पंकज मीणा जी हैं, कांग्रेस नेता आरसी चौधरी जी हमारे साथ हैं और साथ ही वामदल नेता डॉक्टर संजय माधव भी हमारे साथ हैं। बहुत स्वागत है आप सभी का Big Fight Live में। पंकज मीणा जी, आपसे शुरुआत करते हैं। देखिए, सरकार की तरफ से कोशिशें लाख हो रही है और यही वजह है कि एक के बाद एक वार्ता का दौर भी चल रहा है। आज बहुत उम्मीद थी कि आज कोई ना कोई फैसला होगा, लेकिन बात नहीं बन पाई। क्या वजह है? क्योंकि संशोधन के लिए तो सरकार तैयार थी, लेकिन किसानों को मंजूर नहीं है। मंजूर है तो सिर्फ एक बात कि ये कानून जो लाए गए हैं उसे वापस लिया जाए।
देखिए, लोक हितकारी जन कल्याणकारी जो सरकार होती है उसकी जिम्मेदारी होती है कि अपने यहाँ की, अपने देश की हवा जितनी जनता है उनकी सबकी जो अच्छे सुझाव है उनकी सुनी जाए, उनकी कोई तकलीफ हो उसकी सुनी जाए। और मैं समझता हूँ कि अभी वर्तमान में प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में जो सरकार है वो इस अपेक्षा पे बिल्कुल खरी उतरी है। अभी पिछले तेरह दिन के आंदोलन में ये आज छठे दौर की बातचीत हुई है और जब जब बातचीत हुई है सरकार पूरी तरीके से संवेदनशीलता से किसानों के मुद्दे सुनने की कोशिश कर रही है, समझने के प्रयास कर रही है और उनको सुलझाने की कोशिश भी कर रही है। पर मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं आ, आ, कुछ किसान नेता शायद इसमें राजनीति ढूंढते हैं और वो चाहते हैं कि नहीं हमारी ही मानी जाए, जबकि वास्तव में अगर कोई कानून बना है, आपको कानून में कोई शिकायत है, कोई आपको लगता है कि इसमें कोई कमी बेसी है, कोई सुझाव है तो वो सुझाव देने चाहिए और सरकार सभी सुझाव मानने को तैयार है।
हम्म हम्म
परंतु ये जिद कि साहब नहीं कानून ही वापस लिए जाए, मुझे लगता है कहीं ना कहीं किसानों को इस बारे में एक बार पुनर्विचार करना चाहिए।
हम्म हम्म
आज जिस प्रकार से वहाँ दिल्ली के चारों तरफ काफ़ी संख्या में किसान बैठे हैं, सर्दी में निश्चित रूप से परेशान भी हो रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। और सरकार उनके मुद्दे सुलझाना भी चाहती है, कहीं ना कहीं किसानों को आगे बढ़ के और जो अच्छे सुझाव हैं उनको कानून में समायोजित कराएं, उनका सुधार करवाएं और किसानों की तरक्की के लिए किसानों को भी आगे आना पड़ेगा।
हम्म।
केवल जिद और राजनीति से किसी चीज़ का समाधान नहीं होगा।
ठीक है। आरसी चौधरी जी, Rahul Gandhi ने भी आज कहा कि किसान विरोधी कानून है और इन्हें वापस लेना बहुत ही महत्वपूर्ण है। ये बात उन्होंने कही, राष्ट्रपति से भी मुलाकात करना, विपक्ष सब एकजुट था, ये कहना कि नहीं जो किसान की मांग है वो जायज है और केंद्र सरकार को इसे वापस लेना चाहिए। लेकिन पहले तो संशोधन को लेकर भी बात कही जा रही थी, लेकिन अब तो लग रहा है कि एक तरफा मोड़ यही है कि ये जो तीनों ही कानून है इसे वापस ही ले सरकार, तभी आंदोलन खत्म होगा।
श्वेता, निश्चित रूप से आपसे जो प्रश्न किया उसका जवाब देना चाहता हूं और बीजेपी के प्रवक्ता ने जो बोला उसका भी जवाब देना चाहता हूं।
जी।
हिंदुस्तान एक डेमोक्रेटिक कंट्री है और डेमोक्रेटी में डी का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है, जहां पे डिबेट होता है, डिस्कशन होता है, डिसेंट होता है और डेलिबरेट होता है।
हम्म।
मुझे लगता है कि इस डेमोक्रेसी से इस डी शब्द को ही डिलीट कर दिया और यहाँ पे बी आ गया और बी के अंदर भक्ति है, ब्लाइंडनेस है और बी एंड डी मीडिया है।
हम्म।
आखिर बीजेपी के जो नेता कह रहे हैं कि संवाद होना चाहिए और होना चाहिए, अरे भाई ये कानून तुम किसके लिए लेके आए थे?
हम्म।
किसानों के लिए। आज 400 से ज्यादा संगठन है, 85 से ज्यादा मजदूर यूनियन है, किसी से एक से बात की हो और उन्होंने सहमति बताई हो तो बता दें बीजेपी के नेता।
हम्म।
आखिर भारतीय जनता पार्टी जिन चंद पूंजीपतियों से इतना पैसा ले लिया, उनके हाथ में 25 लाख का बिजनेस देना है, डील हो गई।
हम्म। हम्म।
अब इस डील के भरोसे देश की जनता, 100 करोड़ जनता की अगर बलि दी जाए तो दी जाए।
डील किस चीज की? क्या?
डील इस चीज की, डील इस चीज की कि देश के अंदर एचएएल है जो डिफेंस के आपके इक्विपमेंट बनाता है, उसको आपने प्राइवेटाइज कर दिया।
हम्म। हम्म।
जहां पे रेलवे है उसको आपने निजीकरण कर दिया, पोर्ट को कर दिया, एयरलाइंस को कर दिया, सब चीजें आपने निजी अपने पूंजीपति मित्रों को दे दी।
और इसी श्रेणी में किसान भी है।
अब 25 लाख का ये एग्रीकल्चर का जो बिजनेस है, इस बिजनेस को चंद पूंजीपतियों के हाथ में देना है, सबसे बड़ी है।
हाँ। हम्म।
आज आपने देखा कि कोरोना के समय में देश की अर्थव्यवस्था के अंदर एक ही, एक ही, एक ही इंडस्ट्री रही, वो एग्रीकल्चर रही, जिसने इसको सर्वाइवल दिया।
हम्म।
अब इसमें लोगों को कैसे बेबस और मजदूर बना, मजबूर बनाया जाए, इसलिए जरूरी है कि ये 25 लाख करोड़ का जो बिजनेस है वो अपने चंद दो दोस्तों को दिया जाए।
हम्म। हम्म।
ये भारतीय जनता पार्टी की मजबूरी है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जो विभक्तिकरण की राजनीति करती थी,
ठीक है, यानी आप ये कह रहे हैं कि किसानों के हित में नहीं है, ये किसानों के हित में कानून नहीं है। आप ये कह रहे हैं कि किसानों के हित में, किसानों के नाम पर ये कानून लाया।
मैं तो पूछ रहा हूं बीजेपी के नेता से पूछ रहा हूं, मैं बीजेपी के नेता से पूछ रहा हूं, आपका स्वयं का संगठन है, क्या आपने उससे भी बात की थी क्या?
जी। जी। हाँ।
या फिर आज मुंह दिखावे के लिए वो आपके विपक्ष में? किस संगठन से बात की, किस किसान संगठन ने आपसे बात की?
हम्म।
संसद के अंदर जहां पे एक, एक भी अगर प्रतिपक्ष का सांसद है उसकी बात सुननी चाहिए, आप उसकी बात नहीं सुनेंगे क्योंकि आपने डेमोक्रेसी से डी को डिलीट कर दिया है और बी है, बी में जो भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेता जिन्होंने डील की उसके लिए जो कह दे उसके प्रति समर्पित हो जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
मैं मेरे साथी से पूछना चाहता हूं, किसान की कोख में पैदा हुआ ये हिंदुस्तान का डीएनए है जो इस देश को सशक्त और मजबूत बनाता है। ये श्रम है, वो किसी भी शक्ति के सामने झुकने वाला नहीं है, क्योंकि अंग्रेजी सरकार को भी ये किसानों के आंदोलन हुए थे और उसको मुंह पे खानी पड़ी थी।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। डॉक्टर संजय माधव, अगर इस आंदोलन की बात की जाए तो किसान जो कि चाह ये आंदोलन कर रहा है और किसान वो भी है जो इस आंदोलन में शामिल तो नहीं हुआ, लेकिन वो चाहता है कि फैसला वो हो जो किसान के हित में हो, नुकसान किसान का ना हो, भविष्य किसान का अंधेरे में ना रहे। दूसरी तरफ राजनीतिज्ञ हैं जो कई सपोर्ट में आ रहे हैं, कई अपने फायदे के लिए भी आ रहे हैं, कई किसानों का हित चाहते हैं, लेकिन इन दोनों के इतर अगर देश की दूसरी जनता है वो सिर्फ ये चाहती है कि आंदोलन खत्म हो जाए, किसान जिस तरह से तकलीफ में है वो ना रहे, जो भी कानून लाया जा रहा है, जो भी फैसला लिया जाए, सहमति के साथ बीच का रास्ता निकले। लेकिन संजय माधव, अब आज जबकि उम्मीदें बहुत ज्यादा थी कि कोई रास्ता निकल जाएगा, लेकिन इसके बावजूद किसान अब आर पार के मूड में साफ नजर आ रहे हैं। किसान की तरफ, नेताओं की तरफ से कहा गया कि अगर वो जिद में है तो हम भी जिद में हैं, यानी कानून वापस ही हो इससे तर कुछ मंजूर नहीं, तो ऐसे में रास्ता निकलेगा कैसे?
श्वेता, पहले तो मैं ये सवाल जो आपने पूछा और साथ में जो मेरे मित्र पंकज जी कह रहे थे कि सरकार बहुत ही डेमोक्रेटिक तरीके से काम कर रही है और वो वार्ता करना चाह रही है, समाधान करना चाह रही है, आपकी भी सदिच्छाएं हैं, जनता भी चाहती है समाधान हो, लेकिन क्या पिछले पंद्रह दिन के घटनाक्रम से आपको लगता है सरकार समाधान के प्रति सीरियस है?
हम्म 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 हम्म
सरकार का रवैया हम देख रहे हैं, एक तरफ तो वार्ता कर रही है, दूसरी तरफ चैनलों पर स्मृति ईरानी, उनकी सोशल मीडिया की जो ट्रोल ट्रोल गैंग है और तमाम भाजपा के प्रवक्ता, मैं कई डिबेट में रोज़ बहस में जा रहा हूँ और मुझे देख रहा हूँ जिस प्रकार की भाषा का इस्तेमाल वो कर रहे हैं, ये किसान नहीं है, ये किसानों के पीछे राजनीतिक एजेंडा छुपा हुआ है, ये आतंकवादी हैं, ये खालिस्तानी हैं, इस प्रकार का मतलब दो तरफा ये दोगलापना रवैया जो अपनाया जा रहा है, ये हकीकत में वार्ता करने का नहीं है, ये वार्ता के माध्यम से इसको लंबा खींचना।
हम्म हम्म
और पहले पहले जो अमित शाह जी आए, जब आंदोलन शुरू हुआ तो सबसे पहले अमित शाह मैदान में आए, उन्होंने कहा निरंकारी मैदान में आ जाइए, वार्ता शुरू करेंगे।
हम्म हम्म
पहले बोला तीन तारीख से पहले वार्ता नहीं होगी, फिर निरंकारी मैदान में बुलाया।
हम्म
उसके पीछे इनका षड्यंत्र ये है कि निरंकारी मैदान एक खुली जेल की तरह, वहाँ किसानों को घेर लिया जाए और उसके जाल में फंसा करके फिर वो चाहे वो उनसे करवाया जाए।
हम्म
लेकिन किसान, अभी किसान इतना भोला जरूर है लेकिन इतना बावड़ा नहीं है कि इनकी बातों में आ जाए। अभी भी लगातार श्वेता जी, इनके भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की सरकार और इनके जो प्रधानमंत्री महोदय हैं वो एक लगातार किसानों के साथ में गेम खेल रहे हैं और उस गेम को किसान समझ रहा है, इसीलिए उनकी हर हर जो है ताल का जवाब वो किसान भी।
लेकिन लेकिन संजय माधव जी, ये ये कैसा गेम? क्योंकि देखिए शुरुआती दौर में बिल्कुल आपने कहा कि जो तस्वीरें थी मंशा साफ नहीं लग रही थी, इस आंदोलन को खत्म करने की कोशिश की जा रही थी और किसानों को बहुत कुछ झेलना भी पड़ा, फेस भी करना पड़ा। लेकिन इसके बाद वार्ता का दौर चला, आमंत्रित किया गया, कई दौर की वार्ता भी होती रही कि समाधान निकल जाए, किसी पर फैसला हो जाए, तो कोशिश तो केंद्र सरकार की तरफ से नजर आ रही है। अब आप गेम की बात कर रहे हैं तो किस कौन सा गेम, किसकी तरफ से कैसा गेम?
श्वेता, हाँ मैं समझ गया श्वेता, जैसे क्या है वार्ता का मतलब होता है, यदि प्रधानमंत्री इनके भाजपा में आज की तारीख में सिर्फ दो आदमी ही निर्णय लेने में सक्षम है, नरेंद्र मोदी फर्स्ट नंबर और थोड़ा बहुत आधा पर्दा अमित शाह।
हाँ हम्म हम्म
अमित शाह वार्ता में शामिल नहीं हुए, नरेंद्र मोदी जी राफाल के लिए बात करने सीधे जाते हैं फ्रांस और राष्ट्रपति से बात करते हैं, अनिल अंबानी को सौदा दिलवाते हैं।
हम्म।
यह वार्ता करते थे। यदि वार्ता करने की इच्छा होती इनकी, और मैं बता रहा हूँ आपको, जब भी इनकी वार्ता करने की इच्छा होगी वास्तव में ये सीधा हस्तक्षेप करके बात करें।
हम्म।
वास्तविकता यह है कि ये बात करना चाहते नहीं है, समाधान करना चाहते नहीं है। और मैं आपको कहना चाहता हूँ आज इस चैनल के माध्यम से कि इनको सौ प्याज भी खाने पड़ेंगे और सौ जूते भी खाने पड़ेंगे। ये परेशान भी होंगे, जनता को परेशान भी करेंगे और आखिरकार इनको काले कानून वापस लेने पड़ेंगे।
हम्म। चलिए आरसी जी आपके पास आएंगे, आप भी इस पर कुछ कहना चाह रहे हैं, लेकिन इस बीच हमारे साथ राजनीतिक विश्लेषक देवेंद्र शास्त्री जी भी जुड़ चुके हैं। देवेंद्र जी, बहुत स्वागत है आपका। देवेंद्र शास्त्री जी, देखिए लंबे वक्त से ये प्रदर्शन चल रहा है, ये आंदोलन किसानों का चल रहा है, वार्ता का दौर भी जारी रहा। आज बहुत उम्मीदें थी लेकिन उम्मीदों पर पानी फिर गया क्योंकि कोई रास्ता नहीं निकला। अब कहां पर क्या कमी नजर आ रही है, कहां पर है, किसकी जिद इस पूरे मामले में नजर आती है?
देखिए, सरकार दो फ्रंट पे गलतियां करके इन कानून को लेकर के सामने आई।
हम्म।
एक तो जैसे कि हमारे साथी कह रहे थे कि किसानों से शुरुआत में इन्होंने चर्चा नहीं की, वो बहुत ज़रूरी थी।
हम्म।
केवल किसान नहीं, पूरी जनता के सामने ये, क्योंकि ये एक आमूल चूल परिवर्तन है। हिंदुस्तान की पूरी सेवेंटी परसेंट इकोनॉमी जो है, उससे भी ज़्यादा मैं कह रहा हूँ कि ग्रामीण है और उसमें किसान और ग्रामीण मजदूरों का योगदान है।
हम्म।
उसको आप इतने हल्के में, और वो भी कोविड के पीरियड में बिना किसी चर्चा के और चोरी छुपे आप ज़बरदस्ती उसको पास करवा के जा रहे हैं, तो ये रिस्क तो आपको आ, आपने लिया, खुद ने, सरकार ने लिया कि वो किसानों को नाराज़ किया।
हम्म। हम्म।
हाँ। किसानों ने पहले भी कई बार रिक्वेस्ट आई थी कि इसके ऊपर पुनर्विचार होने चाहिए, ये कानून गलत हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और देखिए, ऑब्वियसली आप देखेंगे तो जो घटनाक्रम है उसमें भी स्पष्ट होता है कि सरकार की नीयत जो है वो किसानों के प्रति और इन कानूनों के प्रति साफ नहीं थी।
जी।
आपने देखा होगा कि आधारभूत ढांचा इन कानूनों के हिसाब से कॉरपोरेट सेक्टर के लिए पहले से हरियाणा और पंजाब में तैयार हो रहा था, तो कानून बने नहीं उससे पहले गोदाम बना दी गई बड़ी बड़ी, जो कि हमारे हिंदुस्तान में तो है ही नहीं।
हम्म।
हमारे यहाँ जो गोदाम की सिस्टम है उससे सौ गुना बड़े गोदाम ऑलरेडी सरकार जो है वो बनाने की मंजूरी इन बड़े ग्रुप कॉरपोरेट हाउसेस को दे चुकी है।
हम्म।
तो ये सब चीज़ें, ये जी हाँ, ये सारी चीज़ें बताती है कि सरकार जो है कॉरपोरेट हाउस के डायरेक्शन पे काम कर रही है।
यानी आप ये कह रहे कानून आने से पहले तैयारियां कर ली गई कि उसके बाद कैसे क्या किया जाना है, ये पूरी प्लानिंग है। हाँ।
सरकार को इस बात से कोई लेना देना नहीं है कि किसान का अल्टीमेटली क्या होगा।
हम्म।
देखिए, इस सरकार ने तीन चार बड़े कदम उठाए थे।
हम्म।
नोटबंदी, इन्होंने बहुत सारी बातें बताई, लेकिन एक्चुअली इनको लागू करना आता नहीं और उससे बर्बादी हुई देश की।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद जीएसटी, जीएसटी भी एक अच्छा कानून था, लेकिन इन्होंने अपनी गलतियों की वजह से उस जीएसटी को बर्बाद कर दिया और एक जो टैक्सेशन सिस्टम था उसका उसका रिजल्ट जो है ना वो नेगेटिव में चला गया।
हम्म।
इसके बाद अब ये कोरोना में जो कुछ हुआ उसको भूल जाइए, लेकिन ये जो इस कोरोना पीरियड के अंदर पूरे देश को आंदोलित कर दिया है, जबरदस्ती किसानों को सड़क पर आने के लिए मजबूर कर दिया गया।
हम्म। ठीक है, बिल्कुल। देवेंद्र शास्त्री जी, ये जो आप, हाँ।
तो मुझे लग रहा है कि इसमें इसमें दोनों तरफ से अब अड़ाअड़ी हो गई है।
हम्म।
सरकार को अल्टीमेटली मुझे लग रहा है कि सरकार को इसको ईगो का इशू नहीं बनाना चाहिए, सरकार को पुनर्विचार के लिए तैयार हो जाना चाहिए और एक एक्सपर्ट्स की किसानों के साथ बैठ करके अलग से कमेटी बनाएं और इन कानूनों का बदला हुआ प्रारूप शायद उस पर किसान सहमत हो जाए।
हम्म। यानी कानून वापस लेना चाहिए। हाँ। ठीक है। पंकज मीणा जी, अभी जो बात कही देवेंद्र शास्त्री जी ने, आपने भी सुना कि कानून आने से पहले तैयारियां पहले होगी और जो बार बार कहा जा रहा है कि ये लाया ही इसलिए गया कि कॉरपोरेट्स को फायदा हो सके, तो क्या वाकई में माने कि ये जो इनकी बात है वो उस पर मुहर लगाती है या फिर ये गलत है?
श्वेता, दो बातों के लिए मैं जवाब देना चाहूँगा। अभी हमारी चर्चा के अंदर बार बार ये आ रहा था कि साहब ये डेमोक्रेटिक नहीं है, ये किसानों से नहीं पूछा गया।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
मैं एक बड़ा सीधी सी बात कहता हूँ कि हमारे यहाँ डेमोक्रेसी का एक फॉर्मेट है।
हम्म।
कोई बिल पास होता है तो संसद के अंदर होता है और संसद में बहुमत से होता है।
हम्म।
क्या ये संसद में बहुमत से नहीं हुआ?
नहीं।
क्या आपको ऐसा लगता है?
नहीं
अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए, अब आपका नंबर आया जब बोल लीजिएगा। क्या आपको लगता है कि हमारा ये संसद की जो प्रक्रिया है बिल पास करने की वो गलत है? अगर गलत है तो आप पचपन साल से क्या कर रहे थे?
हम्म। हम्म।
और जब पचपन साल से जो चल रहा था उसी फॉर्मेट के अंदर लोकतंत्र लोकतांत्रिक तरीके से संसद में बिल रखा गया और बिल को लोकतांत्रिक तरीके से पूर्ण बहुमत से पारित किया गया, और जिस जिन्होंने पारित किया वो सारे सांसद क्या किसान नहीं थे?
हम्म। हम्म।
आपको लगता है कि केवल Rahul Gandhi किसान है जो जौ और गेहूं की बालियों के अंदर फर्क नहीं समझते? ये आपको अपना स्टेटमेंट देने से पहले तीन बार सोचना चाहिए। वो सभी लोग जो जिन्होंने जिन सांसदों ने उस बिल के पक्ष में मतदान किया वो अधिकतर लोग किसान थे।
हम्म।
और पूरे डिस्कशन के बाद में, पूरी चर्चा के बाद में ये बिल लाया गया।
ठीक है आरसी जी,
तो मुझे लगता है ये सरासर केवल राजनीतिक आरोप है। मैंने अपने पहले वक्त, श्वेता एक बार, श्वेता एक बार आपको कहूँगा, मैंने अपने पहले वक्तव्य में कहा कि आज भी मुझे दो हितैषी लोग बैठे हैं जो इस आंदोलन के, दोनों ही बता दें कि इस बिल के अंदर कमी क्या है।
ठीक है कि चर्चा नहीं की गई, चर्चा नहीं की, हाँ ठीक जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अगर कोई कमी नजर आती है तो उस पर हम सुधार करने की कोशिश करें।
हम्म। ठीक।
आपने कहा कि एमएसपी का इसमें विषय नहीं है, हम कहते हैं कि साहब एमएसपी का तो पहले भी कोई अगर संशोधन आया हो, कोई बिल आया हो तो उसमें एमएससी एमएसपी एक अपने आप में अलग कानून है और उस अलग कानून के तहत हमेशा रहेगा।
हम्म।
हर बिल के अंदर एमएसपी का वर्ड आया जाए, एमएसपी कंटिन्यू रहेगा, ये बिल ये लाइन आया जाए, मुझे लगता नहीं है कि कहीं से उपयुक्त है।
पंकज जी डाइवर्ट कर
लेकिन अगर इसकी
और फिर भी
रहे हैं आप, पंकज जी
मांग उठ रही है तो हाँ
नहीं, फिर भी श्वेता,
आप विभ्रमित कर रहे हैं।
हाँ।
श्वेता फिर भी अगर कई, कई किसानों की मांग है
आ, आप इशू को
हम्म।
कि साहब एमएसपी होना चाहिए तो माननीय प्रधानमंत्री घोषित कर चुके हैं कि एमएसपी नहीं हटेगा।
बिल्कुल ये
का
माननीय कृषि मंत्री कह चुके हैं कि हम इसको लिखित में देने को तैयार हैं,
वो कानून में चाहते हैं। हाँ
प्रधानमंत्री
कहीं समस्या नहीं है।
ठीक है आरसी जी, आरसी जी बिल्कुल सर,
दूसरा एक दूसरा एक दूसरा एक कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के बारे में
वो विश्वसनीय नहीं है उनकी बात।
आरसी जी हाँ।
आपने कहा, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग तो ओरिजिनल आइडिया कांग्रेस का था, 2012 के अंदर कांग्रेस लेके आई थी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का,
हम्म।
अरे सर,
तो कांग्रेस के फॉलोअर आप,
आप उसका कैसे विरोध
कांग्रेस का
ठीक है आरसी
करें?
आइडिया हो गया तो पवित्र हो
जी, आरसी जी
अरे देवेंद्र,
गया क्या?
हाँ।
कांग्रेस
अरे देवेंद्र जी,
कांग्रेस ने
के फॉलोअर हैं आप, उसका
अरे देवेंद्र जी
कह दिया तो आपके लिए
आप, आप कांग्रेस के
सुनिए, आप
वो सही हो गया?
प्रस्ताव का
कांग्रेस के प्रवक्ता नहीं है इसलिए कृपया करके सुनने की आदत
हम्म।
तो मैं प्रवक्ता के तौर पे नहीं कह रहा हूं।
डालिए। कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग जब कांग्रेस उस वक्त लेके आ रही थी,
हम्म। हम्म।
श्वेता इसीलिए कब तक बोलते रहेंगे ये?
आज कांग्रेस को क्या परेशानी हो गई मुझे समझ में नहीं आ रहा। आप अनर्गल आरोप लगा के किसानों को भड़का
लेकिन किसान भी तो नहीं मान रहे ना। अगर उस समय
किसान ने तो नहीं कहा आपसे।
सकते हैं और आप देश की जनता को नहीं भड़का सकते।
अगर उस समय आपने कहा कि कांग्रेस पंकज जी, पंकज जी, पंकज जी बात सुनिए, अभी आपने कहा कि उस 2012 में कांग्रेस भी ये लाना चाह रही थी, कांग्रेस की भी ये प्लानिंग में था, लेकिन अगर आता और किसान को मंजूर नहीं होता तो कांग्रेस को भी कोई ना कोई तो स्टेप उठाना पड़ता है, इस पर फैसला लेना पड़ता है।
आज आप देखिए Rajasthan की, मैं मैं वही कह रहा हूँ, श्वेता श्वेता, मैं एक, श्वेता, मैं एक लास्ट लाइन के, मैं एक लाइन के
ये किसानों के लिए अगर किसानों को मंजूर नहीं है तो फिर तो कुछ उस पर एक्शन हो। बिल्कुल
ये कांग्रेस
साथ अपनी बात
कितनी देर
कुछ करती
कंप्लीट करता हूँ।
बोलेगा ये?
पंकज जी, पंकज जी वापस,
आज
नहीं है इसमें सही।
हाँ
किसान तो साथ है,
श्वेता जी
आरसी जी, आरसी जी,
किसान तो इस बिल के
श्वेता
आरसी जी
साथ में है
जी, बीजे
ठीक है
ही ना,
बीजे,
सर, पंकज
किसान तो विरोध कर ही नहीं
श्वेता जी
जी, पंकज जी ठीक है, आरसी
रहे।
कैसे
जी
और कल का जो चुनाव
कैसे?
श्वेता जी श्वेता जी, आप बोलने का
परिणाम आया वो सीधा सीधा बताता है कि Rajasthan का किसान,
ठीक है,
चुप होंगे क्या?
Rajasthan का
आप आप पंकज जी चुप
पंकज
किसान पूरी तरीके
होंगे क्या?
जी, पंकज जी,
से
पंकज जी, आप आप
पंकज जी
प्रधानमंत्री
पंकज जी ठीक है,
चुप
मोदी जी
आप भी बोलने दीजिए।
होंगे? आपका
के बिल के साथ
ठीक है सर,
समय चला गया, आप चुप
में है।
ठीक है,
होंगे क्या?
जो बिल पारित हुआ
ठीक है पंकज जी,
आप किसान की बात करना
उसका पर, उसका
पंकज
चाहते हैं क्या?
परिणाम रिफ्लेक्ट
जी एक मिनट सर, आप जो
आप बोलने देंगे क्या?
हुआ है कल के कल के पंचायती राज के चुनाव के परिणाम में।
सवाल उठा रहे हैं सर उसका जवाब भी लेते हैं। पंकज जी, पंकज जी जवाब भी लेने दीजिए,
आज कांग्रेस का सुपड़ा साफ हो गया केवल
ये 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 नहीं चाहते।
पंकज जी जवाब भी लेने दीजिए अगर आप चाह रहे चर्चा हो।
इसीलिए कि आज Rajasthan का किसान पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के और इस बिल के पक्ष में है।
पंकज जी, पंकज मीणा जी एक मिनट सर, आपने सवाल उठाए बहुत ठीक है, कांग्रेस पर तो हम जवाब भी लेते हैं ना साथ ही साथ। आरसी जी।
श्वेता, ये डेमोक्रेटिक प्रोसेस की बात कर रहे हैं। पांच जून को अध्यादेश के माध्यम से बिल लाया जाता है संसद के अंदर।
हम्म
संसद में जो जहां पे वोटिंग होनी चाहिए उसको बाईपास बाई क्रॉस करके और किस प्रकार से इसको बिल को दोहनी मत से पारित कर दिया जाता है।
हम्म
आखिर मैं ये पूछना चाहता हूं कि आप उन किसान संगठनों के नाम नहीं बताए जिनकी वजह से आप ये लेके आए। आज पूरे का पूरा देश उद्वेलित है, देश के तमाम किसान संगठन हैं और इवन की भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हुआ किसान संगठन भी किसानों के बीच में जा सके, इसलिए उनके साथ में दो चीज।
हम्म
तीसरा मैं कह रहा हूं कि इनके जो मुख्यमंत्री हरियाणा से आते हैं उन्होंने कहा इसके अंदर खालिस्तानी लोग हैं। देश के गृह मंत्री ने कहा कि जब तक बुरारी नहीं पहुंचेंगे हम वार्ता नहीं करेंगे।
हम्म
देश के गृह मंत्री जब टाइम डिसाइडेड होता उससे पहले आधे लोगों को तोड़ के बुलाते हैं कि आधे लोग आए। आखिर क्या उनकी मंशा यह है कि किसी भी प्रकार से हम इसको बांटें। ये बार बार कह रहे हैं कि किसानों को गुमराह किया जा रहा है।
हम्म हम्म
ये जब छात्र जब मुद्दा उठाते हैं तो कहते हैं टुकड़े टुकड़े गैंग है।
हम्म
जब यहाँ पे बुद्धिजीवी का अगर कोई मुद्दा उठाते हैं तो अवार्ड वापसी गैंग है। जब वहां पे विपक्षी दल कोई उठाते हैं तब कोई तीसरी चीज कहते हैं।
चलिए ठीक, लेकिन आरसी जी विपक्ष, विपक्ष के लिए एक बात ठीक है, ठीक है, लेकिन एक, एक बात जो कही जा रही है आरसी जी, ठीक है, ठीक है,
जब कोई जब कोई जब कोई जब कोई बुद्धिजीवी लोग बोलते हैं तो उन पे उपसा का कानून लगाते हैं। डेमोक्रेसी के अंदर भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ में बोलना गुनाह है। भारतीय जनता पार्टी जो कहे वो सही। ये लोकतंत्र है, इस लोकतंत्र के अंदर जो आपने विभाजन की राजनीति की है वो अब नहीं हो सकती, क्योंकि किसान के साथ में सर्व धर्म, सर्व समाज, सर्व जातियां हैं और सरकार को ये लेने पड़ेंगे कानून कान, क्योंकि ये किसान के हित में नहीं है।
चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, और वही वही यही बात आज किसान भी कह रहे हैं, लेकिन रास्ता तो कोई ना कोई बीच का निकालना ही पड़ेगा, क्योंकि अगर अगर जिद की बात करें, जिद की बात रहेगी,
नहीं, बीच का रास्ता क्या किसके लिए लाना चाहते हैं? जो किसान चाहते नहीं उनके लिए कानून क्यों लाना चाहते हैं? आखिर बीजेपी को यह बताना चाहिए कि हम कानून को क्यों लेके आए।
यानी आप ठीक है, एक लाइन में आप ये बताइए आरसी जी, आरसी जी, यानी आप ये मानते हैं कि ये कानून सीधे तौर पर वापस हो जाए, सब कुछ सामान्य हो जाएगा,
हाँ, निश्चित रूप से जिनके लिए लाए वो कह रहे चाहिए नहीं मुझे, मेरे लिए जरूरत ही नहीं है इसकी।
ठीक है, और अगर नहीं वापस होता तो ये आंदोलन ऐसे ही जारी रहेगा, आपको लगता है?
ये तो किसान कह रहे हैं निश्चित रूप से होना ही चाहिए, होगा ही।
ठीक है, देवेंद्र शास्त्री जी।
देखिए, ये जो पूरा किसान से जुड़े हुए कानूनों का मसला है, इसमें आप एक बहुत बड़ी मिसिंग है कि किन लोगों ने इस कानून को बनाया।
हम्म
क्या कोई एग्रीकल्चर सेक्टर का ऐसा एक्सपर्ट, आप नाम कोई यहाँ पर हमारे साथी बैठे बताएंगे कि वो इसमें उसने अध्ययन किया या उसने इसको बनाया?
बनाया।
ये दरअसल समझिए इसको, ये कॉरपोरेट हाउसेस से आया हुआ ये बिल ड्राफ्ट है और इनको सरकार के पास कोई ऑप्शन नहीं है इसको मानने के अलावा।
हम्म।
आप उनकी मजबूरी समझिए। अगर उन्होंने इसको डिस्कार्ड कर दिया, आप समझ लीजिए क्यों कहा जा रहा है कि ये वापस नहीं होंगे, वो इसलिए क्योंकि उनके हाथ में वापस करना है नहीं, क्योंकि कॉरपोरेट हाउसेस का जो अपना प्लान है, अपना जो एजेंडा है, उसके हिसाब से इनको जाना है।
हम्म। लेकिन कॉरपोरेट सरकार सरकार चला रही है क्या?
सरकार स, तो इसलिए अभी
या
कॉरपोरेट ही
देश के क्रय
अभी अभी जो है मेरा मेरा मानना यह है कि सरकार को अपने ईगो से हट करके कॉरपोरेट हाउसेस से कहना चाहिए कि आप रुकिए, हम किसानों को कॉन्फिडेंस में लेंगे, नए
सरकार चला रहे हैं क्या? हाँ। हम्म। हम्म।
क्या कौन
सिरे से इन बिलों को बनाएंगे, नए नए सिरे से बिलों को बनाने की प्रक्रिया शुरू होनी चाहिए, उससे पहले इनको विड्रॉ करना चाहिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, देखिए पूरे पूरी पूरी प्रक्रिया के तहत, ठीक है,
इससे ज्यादा अगर किया जाएगा तो देश में
श्वेता श्वेता
पूरी संजय माधव
खून खराबा हो सकता है।
श्वेता देश के कृषि मंत्री ने अपने बयान में कहा है कि हम इन बिलों को वापस नहीं ले सकते क्योंकि हम इंडस्ट्रियलिस्ट को क्या जवाब देंगे, ये उन्होंने अपने वक्तव्य में कहा, बयान में कहा उन्होंने।
संजय माधव एक मिनट, ठीक है, हाँ ठीक है, बिल्कुल। और डॉक्टर संजय माधव, अब क्योंकि ये ये बात बार बार की जा रही कॉर्पोरेट की वजह से उनके पास सरकार जिन्होंने लाया कानून पावर है और ये वापस भी लिया जा सकता है क्योंकि उनके पास पावर है। अब हम ये नहीं कह सकते कि क्या कॉर्पोरेट ज्यादा पावरफुल है कि सरकार के हाथ में कुछ रहने गया, फैसला तो सरकार को लेना है।
नहीं, सब लोग कह रहे हैं कि कॉर्पोरेट हाउस से बात होनी चाहिए, इनसे बात ही नहीं करनी चाहिए।
श्वेता सच्चाई ये है, श्वेता श्वेता
हम्म
बीच में कई बार ये चर्चा हो चुकी है कि इनसे
हम्म
अब
क्यों बात की जा रही है, इनके हाथ में कुछ नहीं है,
ठीक है ठीक है,
श्वेता कॉर्पोरेट
कॉर्पोरेट हाउस से बात करनी
ठीक है,
हाउस जो बात शास्त्री जी कह रहे हैं, ये तो एक जानी पहचानी सच्चाई है कि आज सरकार को कारपोरेट चला, सिर्फ हिंदुस्तानी कारपोरेट नहीं, दुनिया भर के जो बड़े बड़े कारपोरेट हैं उनके दिशा निर्देश में काम कर रही है सरकार।
हम्म हम्म
और ये जो कानून आए हैं निश्चित रूप से उनके हित में आए हैं, इसीलिए दबाव में है। और ये पहला कानून नहीं है, जितने भी कानून, जैसे शास्त्री जी पूछा, विशेषज्ञ शिक्षा का कानून बनाते हैं उसमें विशेषज्ञों का अभाव, चिकित्सा के बारे में बात करते हैं मोदी जी करते हैं, उनको चिकित्सा को पता नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
इनके यहाँ दो ही आदमी विशेषज्ञ हैं हर चीज के, अमित शाह और मोदी, जो कुछ भी है
कोई एक्सपर्ट नहीं है,
हम्म कोई एक्सपर्ट नहीं।
वो दोनों ही करेंगे। तो ये और उनको उनको दिशा निर्देश देने का काम बड़े बड़े
अपने सेक्टर के किसी एक्सपर्ट को ये वजन नहीं देते।
हम्म हम्म
कारपोरेट करते हैं, लॉबी है कारपोरेट की। और ये कानून किसानों के लिए नहीं आया, किसानों पर थोपा गया है, इसलिए देश का किसान इसका विरोध कर रहा है। और ये तय है श्वेता, मैं आपको आज कह रहा हूँ आपके चैनल के माध्यम से, ये कानून इनको वापस लेने पड़ेंगे।
हम्म हम्म हम्म
एनी how, चाहे कारपोरेट का कितना ही दबाव हो, पहले भी भूमि अधिग्रहण कानून लेकर के आए थे, इनको मजबूर होना पड़ा था वापस लेने के लिए।
हम्म
ये देश का किसान है, ये इसे बर्दाश्त नहीं करेगा। और और
लेकिन एक बात बताइए, अभी अभी ठीक है, अभी कुछ दिन पहले की भी हम अगर बात करें, क्योंकि लंबे वक्त से चल रहा है विरोध, तो बहुत जब कानून है तब से विरोध था, लेकिन अब आंदोलन तक ये पहुंचा, दिल्ली पहुंचना पड़ा किसानों को, सड़कों पर किसान आए। लेकिन उससे पहले ये जरूर कहा जाता है डॉक्टर संजय माधव की ये इसमें बदलाव चाहिए, संशोधन होना चाहिए, जो कुछ चीजें ऐसी है जो किसान को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं है, बिल्कुल भी मंजूर नहीं है, और तब संशोधन के लिए भी सरकार तैयार नहीं थी। अब सरकार की तरफ से संशोधन की जब बातें सामने आ रही हैं तो अब ये कानून ही मंजूर नहीं है।
श्वेता, किसानों,
श्वेता, होता क्या है कि श्वेता
तो अब क्या क्या किसान तो समझ रहा है ना? आप ये मानते हैं किसान तो सब समझ रहा है? कई लोग ये कह रहे हैं कि किसानों को बरगलाया जा रहा है, किसान समझ नहीं रहे हैं कि
किसान, ये सब बीजेपी कह रही है सिर्फ,
ये
कानून कैसे है।
श्वेता सिर्फ
बीजेपी कह रही
हाँ हाँ
बीजेपी कह रही है, लेकिन किसान जो है जब 5 जून को अध्यादेश आया उसके बाद से लगातार हर डेमोक्रेटिक तरीका आंदोलन का जो है वो अपनाया किसानों ने, अपने माध्यम से ज्ञापन भेजे, अपने प्रदर्शन किए, धरने किए, जो भी लोकतंत्र में प्रक्रिया उन सबको अपनाया गया।
हम्म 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 हम्म
लेकिन ये सरकार जो है भारतीय जनता पार्टी की केंद्र की सरकार जो है, जो कि आरएसएस के नेतृत्व में काम करती है, मोदी जी, ये सिर्फ ये सिर्फ नींबू निचोड़ने, इनके साथ में एक है इनको पेला नहीं जाएगा तब तक ये मानेंगे नहीं।
हम्म ठीक है, क्योंकि वक्त वक्त खत्म हो रहा है। पंकज मीणा जी, एक लास्ट कमेंट सर आपसे। पंकज मीणा जी ठीक है, बहुत, क्योंकि देखिए आप आप सभी उसके खिलाफ है, पंकज मीणा जी को अकेले जवाब देना, एक लास्ट कमेंट पंकज जी।
इसलिए
मैं एक सीधी सी बात कहूँगा, मैं किसान परिवार से आदमी हूँ, मैं मेरे खेत में पाँच क्विंटल गेहूँ पैदा करता हूँ,
हाँ जी,
नहीं, कभी खेत में नहीं नहीं आप
तो आज के सिस्टम के अंदर मेरी मजबूरी है कि मैं मेरे गांव, गांव के पास में जो मंडी है वहाँ जाके अपना गेहूँ बेचूं, मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
आगे भी
आज अरे
आप पांच क्विंटल गेहूं
नहीं है,
सुनिए, अरे
पंजाब ले
आप आगे भी ऑप्शन
सुनिए, अरे
जा सकते हैं क्या?
नहीं है इसके।
लेके जा
सुनिए, अरे
आपको
सकते हैं क्या? गाड़ी से किराया दे सकते
सुनिए भैया, सुनिए सुनिए,
आप आप, आप
हैं क्या? पांच क्विंटल
कांग्रेस के राज में ये
चंडीगढ़ जाना बेचने
गेहूं
सिस्टम बना
के लिए
आपने
हुआ था
आप
स्वीकार किया इस बात को, आप पंजाब ले जा
कि मैं अपना, मैं अपना दूर कहीं मंडी में
मंत्री जी आप
सकते हैं क्या?
ले जाके बेच ही नहीं
आपके
मजाक मत बनाओ।
सकता।
मुख्यमंत्री हरियाणा ने
चलिए ठीक है सर, क्योंकि वक्त
आज अगर इस कानून के तहत, इस
कि
खत्म हो चुका है, वक्त खत्म हो
कानून के तहत अगर
किसान का बाजार नहीं
चुका है, बहुत शुक्रिया, शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
मैं
लेकिन देखिए इतना इतना तो तय है यहाँ पर कि अन्नदाता हुंकार भर चुका है, अन्नदाता आर पार के मूड में है, किसान आर पार के मूड में है। सीधे बात यही कही जा रही है किसान नेताओं की तरफ से कि अगर उनकी जिद है ये कानून वापस नहीं लेंगे तो हमारी जिद है, ये आंदोलन रहेगा। और इसके अलावा उनका आंदोलन और ज्यादा तेज होगा, प्रदर्शन और ज्यादा किए जाएंगे, धरने प्रदर्शन किए जाएंगे और हर वो काम किया जाएगा क्योंकि ये करने के लिए किसान को सरकार मजबूर कर रही है। तो मंजूर सिर्फ एक ही बात पर होंगे किसान कि अगर ये कानून वापस लिया जाता है तो अब सरकार के सामने एक बहुत बड़ी चुनौती रहेगी कि क्या रास्ता निकाला जाए, कानून वापस लेते हैं, संशोधन के लिए किसान मान, मान नहीं रहे या किसान को मनाने की फिर से कोशिशें जारी रहेंगी। चलिए इसी के साथ Big Fight Live आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।